और इस वक्त सीधे रादिका खेडा खुद निउस 18 पर जुट रही हैं तो सीधे उनी से बात करते हैं और उनी से समझते हैं कि आखिर क्या हुआ था रादिका जी बहुत स्वागत है आपका अभी अभी दिपक बैच साब की प्रेस कॉन्फरेंस भी आ रही थी और आप अचा यह चानल का बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों ने बहुत साथ दिया मेरी लड़ाए मेश मेर आफ मेरे बाते हुन के अफसोस मेरे खुद के परिवार ने मेरा साथ नहीं दिया खुद के पार्टी वालों ने मेरा साथ नहीं दिया और खुद की पार्टी ने मेरे साथ इतनी अबधरता की। मैंने तो नहीं ऐसा किसी भी भेन के साथ व्यवार देखा, किसी भी महिला के साथ, हमारे संसकार, 36 गड़ महतारी के संसकार तो ऐसे नहीं है। हाचुनाव लडने जा रहे हैं कि छोटा सा बलतकार हुआ है। उसी तरीके से आज इनके प्रदेश के मुख्या को यह छोटी सी बात लग रही है। और वो सुशील अनद्शुकला जो आज कह रहे हैं कि मेरी छोटी बहन है, तो छोटी बहन को तीन आदमियों के साथ कमरे में बंद कर लिया जाता है। तीन चोटी बहन को आपने इतना मजबूर कर दिया कि उसकी हालत ऐसी होगे कि उसको अस्पतार लेकर जाना पड़ा। ये छोटी बहन होती है, पता निए चोटी बहन होती है, बिल्कुल पिछले चुनाफ से और मैं लगातार 36 गड़ की नेतित्व से लेकर हमारी पार्टी के शिष नेतित्व, राहुल गांदी जी से लेकर प्रियंका गांदी जी तक ये आवाज बार बार उखा दू रही, ल कि आप से ये भी कहा गया, कि भाई ये काम तो हमारा है, ये आप क्यों कर रहे हैं? राधिका खेड़ा फेमिनन कार्ड खेल रही है, ये भी बात जा रही है, कि महला हूँ, और महला को परिशान किया गया अब देखे महला तो मैं हूँ इस पे कोई दोशक है क्या किसी को महला हूँ महला के फ़ज़शान किया गया महला को गाली दी गई महला को तीन आदमी ने बंद कर दिया महला रोगती चिलाती बिलबिलाती रही महला नीचे गई मलकीत सिंग गेंदू जी के दफतर में जो वहा पूरा विवाद हुआ तो राधिका खेडा ने मोबाइल निकाल लिया कि क्या कह रहे हो वीडियो बनाया उनके पास एक वीडियो है यह भी का जा रहे देखे पुनी जी लगातार यह आदमी अभधरता यह लगातार गाली गलोज हमीशा से करते आया और फिर अगले दिन आ गाली दो फिर माफी मांगो बार बार यह होता रहा लेकिन अब हदे पार हो गई और इतनी गंदी गंदी गाली और इतनी अभधरता और फिर वीडियो तो मैंने शुरू से बनाया और बहुत राम जी की क्रिपा रही कि मेरा दिमाग चल गया कि जो आदमी लगातार जूट आदमी हर रोज अपने बच्चों की जूटी कस्में खाता है और आप कभी घूम के देखेगा 36 गड़ के जनलिस्स से जो वहां का बीट कवर करते हैं उनसे बात करिएगा हर जना बताएगा कि किस तरीके से सुशील आनंद शुक्ला लगातार गाली गलोज करते हैं मेरी लड़ाई कॉंग्रेस पार्टी से यह लड़ाई हर उस बढ़ पे बैठे व्यक्ति से है राहूल गांधी जी से प्रियंका गांधी जी से जो मेरी आवाज नहीं सुन रहे हैं, आप महिला न्याय की बात करते हैं, जब आपकी घर की बेटी न्याय मांगती है, गुहार करती है, तो आप चुप हो जाता है, मैंने आप, सब ने मेरा ट्वीट भी देखा था, जब प्रियंका दीदी आई थी यहां पे, तो मैंने दीद 36 गड़ में बड़े बड़े नेता जो आपने आपको कक्का कहते हैं, वो तो जी क्या क्या नहीं बोल देते हैं, लेकिन राधिका खेड़ा भी वही बात है कि बीजेपी जो 36 गड़ में खेल चल रहा है, वो ये कहा गया कि जान बूच कर ज्यादा टार्गेट कका को किया ज कि उनकी बात नहीं सुनी जाएगी? प्रभु श्री राम की मूर्ती की भी स्थापना हुई थी रामलला की, तब भी मेरे घर में सुन्दरकान हुआ था, तब भी मुझे डांट पड़ी थी, क्यों मैंने फोटो चलाई, क्यों मेरे घर में ये सब हुआ, जो मुझे कभी समझ नहीं आया कि क्यों राम जी हमारे अराधिया है, मैं जिसकी भी पूजा करो, वो मेरा हक है, और हमारे देश का संविधान हमें ये हक देता है, लेकिन जो पार्टी संविधान के रक्षक होने की बात करती है, जब उसी पार्टी का कारे करता, अपने घर में प्रभु श्री राम की मूर्ती लगने की खुशी म बनाता है, तो पार्टी को तकलीफ होती है, वही पार्टी का सदस्य जब रभु श्री राम के दर्शन करके आता है, तो उस वज़े से मुझे न्याई नहीं दिया जा रहा, क्योंकि मैं राम लल्ला के दर्शन करके आई, तो मेरे केंद्रे नेतिर्प्रम ने मुझे इस बा रादिका खेडा को लगा बुरा और रादिका खेडा को याद आए राम। रादिका खेडा को लेकर आए आपकी बेटी के साथ इतरी अब भद्रता हुई लेकिन एक आदमी की वज़े से एक भुपेश कक्का की वज़े से आप अपनी बेटी को न्याय नहीं देना चाते जो केंद्रे नेत्रित में मुझे दिल्ली भेजा था मैं अपनी मर्दी से तो मैं अपने ही समय और समय पैसा तो देखिया हाथ की मेला आईगी जाएगी लेकिन मेरे समय से जादा कुछ नहीं हो सकता मैंने दिन रात काम किया आप लोगों ने मेरी खुब प्रेस कौन पर काई पूरा प्रदेश घूमी लेकिन जब बारी आई तो मेरे को गाली दी गई आगे राधिका खीड़ा के पुनी जे चत्यजगर आप लंबे सबे से देखते आ रहे हैं ख़वर करते आ रहे हैं पिछले पांच साल से लगा तार भुपेश कका हम बेटी बना के चत्यजगर तीजापोरा पर बुलाते आए हैं हम तो अपने आपको चत्यजगर की बेटी करेंगी लेकिन ये बात साफ है कि उनका संद्रक्शन सरफ और सरफ प्रियंका गांधी की तरफ से किया जा रहा है प्रियंका गांधी जी की टीम है भुपेश बगेल जी और वहीं ये काम कर रहे हैं और राहुल गांधी जी भी मुझे नयाय देने का काम नहीं कर रहे क्यों और हमारी पार्टी के मंदिर में जब इक किया जा रहता है, तो आप खुद सोच लीजे कि बेटी के सुरक्षा की बात कर रहे हैं, जब अपने दफ्तर में, सबसे सेफ प्लेस में सुरक्षत नहीं है, और न्याई नहीं दिया जा रहा है, सिरफ एक गलती बेटी की, एक गलती में, कि छह महिने से मेरे साथ ये सब को चल रहा था, और पर रामदर्शन का बहाना, तो यह कहा जा रहा है, और ये मैंने एक ख़वर कॉंग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है, कि ये तो मामला कुछ और था, ये मामला कुछ और था, ये पहले से при Bub। के नामल सकहला है, ये इन्द्रितृत की बात हो रही है क्योंके केुवे नेत्व के नेत्रित्व की बात हो रही है क्योंके क्या-क्या मुझ्य नेखा दिया मुझÏ आप Wassaci लेकिन दीपक बैज ने एक बार भी आप मुझे बता दीजे पांच दिन में अगर कोई ऐसा वाक्य होता है क्यों इस आदमी को शोकॉस नोटिस नहीं दिया गया आप भी एक जगा पर काम करते हैं अगर ऐसी कोई चीज आती है तो शोकॉस नोटिस दे के उससे पूछा जाना जाए था की जाए था क्या इसमें सचाई है यह नहीं क्योंक Раз प्रदेश के मुझे वहामंतरी मल्की और मनें नस्कों वीडियो भी दिखा या कि देखें मैंने पास वीडियो है तो एसा नहीं है कि उनको नहीं पता था तो तब भी प्रदेश के मुख्या दीपक बैज ने उस आदमी को चाहे वो हो चाहे सचिन पाइलेट हो जिनको मैंने सबसे पहला कॉल लगाने का काम किया और सब आके बोलते हैं कि हमें पता ही नहीं था हर चीज का रिकॉर्ड में तो सबसे पहले रादिका खेडा जब रो रही थी और जो बात पे सामने आई जो वीडियो सामने आया उसमें इमेज तो आपकी क्लियर नहीं लेकिन आवाज समझ में आ रही कि आप कितनी तकलीफ में रादिका खेडा ने सबसे पहले कौल किसको लगाया था? उस समय मैं विनोध वर्मा से बात कर रही हैं और आप अपनी तकलीफ जाहिर कर रही हैं रादिका खेडा क्या इस मामले पर खेडा खड़ा कर रही है या फिर उनके साथ इतना अन्याय हुआ तो कानून के साहता लेने वाली हैं? अगर आपकी किसी घर की महिला के साथ इस तरीकी की चीज हो तो क्या वो बखेडा है? अगर एक महिला न्याय की गुहार कर रही है तो वो बखेडा है? आपके सिक्र किया की दो दशक से ज्यादा समय आपने पार्टी को दिया है. इसके पहले भी आपने क्या ऐसा अनुभव किया? लेकिन रादी का खेडा तब चुप रही? इसके बिलकुल नहीं चुप रही है, मैं कभी चुप नहीं रही हूँ. महिला मैं न्याय के लिए हमेशा लड़ती आई हूँ और हमेशा अपने पार्टी में भी आवाज उठाती आई हूँ. चुप रहती होती तो आज मुझे सजा नहीं मिल रही होती चुप ही तो रहचाते थे तो लड़ाई कैसे लडने वाली आंगे की देखिये लड़की हूँ लड़ रही हूँ न्याई लेके रहूँगी और मुझे प्रभुष्री रामबे पूरा विश्वास है कि मुझे ल्याय मिलेगा बाकी मैं कल सुभा साड़े ग्याराफ बजे फ्रैसवारता करूं यूँ उसमें बाकी सारी बातों का खुलासा करूं बीजेपी से बात हुई ऑफ्रैसबी बीजेपी कह रही है कि आईये आपका स्वागत है देखिए एक तरफ वो लोग है जो मेरी अपनी पार्टी है जिनको मैंने अपना बाइस साल दिया